नमस्कार, मैं हूँ संजय अवस्थी और आप देख रहे हैं पेप्टेक टाइम मध्य प्रदेश समाचार। इस वक्त हम मौजूद हैं महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय में और हमारे साथ मौजूद हैं कुलपति प्रोफेसर सुभा तिवारी, जिन्होंने अभी हाल ही में 20 दिन पहले ही विश्वविद्यालय का कुलपति का पदभार संभाला है और उनके द्वारा लगातार विश्वविद्यालय में एक अच्छी व्यवस्था बनाने को लेकर प्रयास किए जा रहे हैं और कई विश्वविद्यालय की समस्याएँ भी हैं, हम उनको लेकर भी उनसे चर्चा करेंगे। जी, सबसे पहले peptech में आपका बहुत बहुत स्वागत है। किस तरह से मैम कार्य किए जा रहे हैं विश्वविद्यालय की एक अच्छी व्यवस्था बनाने के लिए, किस तरह से प्रयास किए जा रहे हैं आपके द्वारा?
मैंने 20 जून को ज्वाइन किया है और मैं विश्वविद्यालय के जो सभी कंपोनेंट्स हैं, जो सभी अवयव हैं, जैसे कि infrastructure, research, collaboration, excursions, library, classroom teaching, administration, transparency, ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं, डिजिटलाइजेशन, इन सभी को लेकर के सभी डिपार्टमेंट्स को, सभी कंपोनेंट्स को एक्टिवेट करने की कोशिश कर रही हूँ। मैं ये प्रयास कर रही हूँ कि ये सभी जो तत्व हैं विश्वविद्यालय के, ये जागृत हों और अपना काम करें। विश्वविद्यालय अच्छी तरह से चलना चाहिए। हमारी जवाबदेही उस आखिरी विद्यार्थी के लिए है जो कि गरीब है। अंत्योदय का काम है हमारा। इसलिए इस यहाँ पर बैठकर मैं मेरे प्रशासन के साथ, कुल सचिव जी के साथ, समस्त टीचरों के साथ, समस्त कर्मचारियों के साथ मिल करके ये करना चाहती हूँ कि विश्वविद्यालय के सभी अवयव अपना काम करें। मैंने ऐसा कुछ भी, मैं जब से आई हूँ मैंने रिसर्च के लिए बोला है, क्लासरूम के लिए बोला है, इंफ्रास्ट्रक्चर को मैंने देखा है, स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर के देखा है, फूड फैसिलिटी को लेकर के देखा है।
जी।
यही बेसिक जो चीज़ें हैं, बिल्कुल बेसिक जो चीज़ें हैं, क्योंकि ये संख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है।
सबसे
हमारे यूटीडी में सत्रह हज़ार विद्यार्थी हैं। ओवरऑल हमारे ज्यूरिसडिक्शन में ढाई लाख बच्चे हैं। हमारी जवाबदेही उनको है।
सबसे ज़्यादा छात्र हैं, लेकिन बैठने की यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत है छात्रों को, तो अब क्या उनके लिए आप करेंगे?
रूसा, रूसा के तहत जो बिल्डिंग बनी है वो हमको जल्दी ही मिलेगी, तो काफ़ी ये समस्या दूर होगी। नए परिसर के लिए हम लगातार प्रयासरत हैं।
आज ही हमने एक प्रोफेसर को उसके लिए अधिकृत किया है कि जैसे जैसे प्रगति होती है, जो जो कागज़ हैं आप मेरे सामने प्रस्तुत करें। मैं व्यक्तिगत रूप से जा कर के इसका प्रयास कर रही हूँ, करती रहूँगी।
विश्वविद्यालय की छात्रों के लिए छोटी-छोटी भी समस्याएँ हैं, जैसे छात्रों का कहना रहता है कि उनके लिए लाइब्रेरी की एक अच्छी सुविधा नहीं है और साथ ही पीने के पानी की भी समस्या है और गर्मी में पंखे कूलर की भी काफ़ी समस्या रहती है। छात्र जब पेपर देते हैं, क्लासें चलती हैं तो उनको काफ़ी परेशानी पड़ती है। इनके लिए क्या किया है?
ये डिजिटलाइजेशन और ऑन स्क्रीन और वर्चुअल वर्ल्ड का ज़माना है। मैंने लिखित रूप से हर विभाग को ई लाइब्रेरी विकसित करने के लिए बोला है। सेंट्रल लाइब्रेरी में हमने एक बहुत अच्छी टीम बनाई है जो डिजिटलाइजेशन करेगी on one hand and on the other hand will develop e library. A very, we already have a e library of course, but we will extend it. The facilities will be extended in a very proper manner. For water also, I have given the orders for very basic, you know, pitchers downstairs. So that is also done. For water, water, water is definitely a basic facility. I, I agree with that. And food, for food we have already managed that subsidized food is, uh, being given to our students and our employees. So that again is being addressed. तो हम कर रहे हैं, हम प्रयास करते जाएंगे।
सुरक्षा को लेकर विश्वविद्यालय में क्या प्रयास किए जाएंगे? जो छात्र छात्राएं हैं वो कभी-कभी असुरक्षित महसूस करती हैं और आपस में वाद विवाद भी होता है, कई बार विश्वविद्यालय में गोली भी चल चुकी है, तो इसके लेकर क्या है?
नहीं, छात्र इधर देखिए, छा यहाँ असुरक्षा का कोई वातावरण नहीं है। छात्र छात्राएं स्वच्छंद आराम से घूमते हैं और अपनी पढ़ाई करते हैं। हमारे गार्ड्स ये देख रहे हैं कि बाहर का व्यक्ति अंदर ना आए, और इसके लिए कल माननीय कार्य परिषद ने चार और गार्ड हमको स्वीकृत किए हैं और हम ये देखेंगे और बिल्कुल ये चीज़ होने वाली है कि परिसर में बाहर का कोई व्यक्ति ना आए। अब छोटे-मोटे वाद विवाद, छोटे-मोटे झगड़े, कोई बातचीत, ये सब बहुत ही एक स्वाभाविक सी बात है। बहुत ही किशोर बच्चे हमारे पास होते हैं, सोलह, सत्रह, अठारह साल के, उनको अभी बुद्धि उनकी विकसित होना बाकी है, तो हम उनको काउंसलिंग करते हैं। हमारे इतने काबिल जो प्रोफेसर्स हैं, इतने सीजन्ड, इतने मैच्योर, इतने एक्सपीरियंस जो हमारी फैकल्टी है, उनको लगातार सही दिशा दे रही है। तो मुझे लगता है कि बहुत स्वस्थ वातावरण है।
जो विश्वविद्यालय में चतुर्थ श्रेणी की भर्ती भी होनी थी तो उनमें क्या कदम उठाया है? कई आरोप भी लग रहे थे, अब और नई कौन सी उसमें आपने अपनाई है उसमें?
नहीं, दो एक पुराने कार्यकाल के बारे में, पुराने कार्यकाल के बारे में, पुराने कुलपति जी के कार्यकाल के बारे में मैं कुछ भी बोलने के लिए अधिकृत नहीं हूँ। उनकी क्या मानसिकता थी, हो सकता उन्होंने गुड फेथ में किया होगा, लेकिन जब मैं आई और मैंने प्रक्रिया देखी और मेरे आचार्यों ने उसका इन्वेस्टिगेशन किया तो हमें ऐसा लगा कि ये प्रक्रिया जो है कहीं ना कहीं कुछ इसमें त्रुटियाँ हैं। ये सारे तथ्य हमने कल कार्य परिषद के सामने रखे और कार्य परिषद ने विज्ञापन को निरस्त करने का निर्णय लिया है। तो हमारा विज्ञापन अब निरस्त हो चुका है।
अब और स्टाफ भी बढ़ाया जाएगा और क्या है, इस कल और भी निर्णय लिए बैठक में।
नहीं नहीं, क्लास थ्री और क्लास वन के लिए आगे उन्होंने रोस्टर प्रिपेयर करने के लिए बोला है। जो हमारे क्लास फोर एम्प्लॉयज़ हैं उनको क्लास थ्री में जिनका ड्यू है, जिसका जो हक है उसको मिलना चाहिए, उसको पदोन्नत करने के लिए कहा है, वो भी हम करेंगे।
विश्वविद्यालय की ज़मीन है जो न-, नया भवन बनना है, कई वर्षों से वह ज़मीन इसी तरह से पड़ी हुई है और अभी तक कोई निर्माण कार्य शुरू नहीं हो पाया, तो आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाएंगे?
नहीं, हमने कल ही कल ही कार्य परिषद में topographical we have taken the sanction for topographical survey. Before preparing the boundary wall we need an estimate. For estimate we need topographical survey of that region because it involves, uh, 418 acres. So we have a hillock also, we have a pond also. So we have to know the geographical, uh, condition of that place, and thereby we will estimate, uh, an agency will estimate the cost for us. After that, we will go for CSR, we will request companies or individuals or our public representatives. We will try to raise fun-, funds that way. And finally, of course, we will ask the government to build it for us. Ba- boundary wall is a priority for us, because if you want to develop an institution, you have to have a boundary wall, secured place. Within that secured place, you can develop your systems. If it is open, it's going to erode, it's going to evaporate like anything. It won't be there. And all kinds of nuisance and, uh, uh, unwanted elements and encroachment and everything, litigations and litigations, and it just kills the spirit of the institution. So I'm, I very strongly feel that a very strong boundary wall has to be built.
जी, एक आखिरी सवाल और मैम पूछना चाहेंगे, जो विश्वविद्यालय में यहाँ का जो स्टाफ है, एक सामंजस्य बनाने के लिए किस तरह से प्रयास किए जाएंगे? आपस में एक दूसरे के यहाँ पर शिकायतें भी करते हैं, वाद विवाद भी होता है जो कई बार सामने आता है और कई बार सामने भी नहीं आता है, तो एक सामंजस्य स्टाफ में बना रहे उसके लिए क्या?
मुझे तो यहाँ पे बहुत अच्छे लोग लगे। अभी तक 20 दिनों में मुझे बहुत ज़्यादा सहयोग मिला है और इतना स्नेह मिला कि जिसको कि मैं बता नहीं सकती हूँ। अ, मैं इंसान इंसान होता है, फोर थ्री ये सब तो एक एक प्रक्रिया है। मुझको जनमानस से, हमारे क्लास फोर एम्प्लॉयज़ जो हैं, थ्री एम्प्लॉयज़ जो हैं, हमारे ऑफिसर्स हैं, हमारे कुलसचिव महोदय हैं, एक एक बड़े भाई की तरह से हर हर कदम पर हमको सहयोग मिला है। और मुझे बिल्कुल नहीं लगता है कि यहाँ कोई ऐसी बहुत परेशानी है। थोड़े बहुत, थोड़ा बहुत इतने सालों से साथ में है, किसी को किसी से नाराज़गी, थोड़ा बहुत ईगो का क्लैश, ये तो नॉर्मल है, ये तो होता ही है। जहाँ लोग रहते हैं तो थोड़ा बहुत चलता ही है। बाकी मुझे काम करने में दिक्कत बिल्कुल भी नहीं, मुझे बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा।
एक सम, एक संवाद की भी आपने शुरुआत छात्रों से करने के लिए, उसके पीछे क्या उद्देश्य था?
बिल नहीं, वो तो हर हर मंगलवार पहले मंगलवार को, महीने में पहले मंगलवार को स्टूडेंट में, I am basically a professor, so I want to be in touch with the students, so I should have you know first hand information, first hand feedback.
हाँ।
तो उनको जो हमें कहना है वो हमसे सीधे कह सकते हैं, हम नोट करेंगे और उसके आधार पर फिर हम अपनी पॉलिसी बनाएंगे।
छात्रों तो हमारे साथ थी महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की कुलपति, जिन्होंने कहा है कि छात्रों को बेहतर शिक्षा देने की लगातार प्रयास किए जा रहे हैं और भी विश्वविद्यालय की व्यवस्थाएं बनाई जा रही हैं। पेप्टेक टाइम के लिए संजय अवस्थी, छतरपुर।